नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
sarna Dharm code के लिए मंगलवार को Ranchi में जुटेंगे पाँच राज्यों के आदिवासी। sarna Dharm code की मान्यता के लिए राज्य के आदिवासी मंगलवार को Jharkhand की राजधानी Ranchi स्थित राजभवन Ranchi के समक्ष धरना प्रदर्शन करेंगे। यह धरना प्रदर्शन आदिवासी सेंगेल अभियान द्वारा आयोजित किया जाएगा, जिसमें Jharkhand, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, असम से दस हजार से ज़्यादा प्रतिनिधि शामिल होंगे। सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि 30 सितंबर को कोलकाता में एक लाख से ज़्यादा प्रतिनिधि सेंगेल के सरना धर्म जनसभा में शामिल हुए थे। 18 अक्टूबर के Ranchi में होने वाले धरना प्रदर्शन में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के साथ वीर शहीद बिरसा मुंडा और सिद्धू कान्हू के बैनर पोस्टर लगे रहेंगे। यह धरना प्रदर्शन मंगलवार को दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक रहेगा। हालांकि इसमें शामिल होने वाले प्रतिनिधि सुबह 10 बजे से ही जुट सकेंगे। बोकारो में आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में सीएम Hemant ने तीन सौ छियानवे करोड़ की योजनाओं का किया उद्घाटन। Hemant सरकार के कार्यकाल के तीन साल पूरे होने के उपलक्ष्य में 12 अक्टूबर को शुरू किए गए कार्यक्रम आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार का पहला चरण अब रफ्तार पकड़ रहा है। 12 अक्टूबर को गिरिडीह में कार्यक्रम की शुरुआत करने के बाद आज सीएम बोकारो पहुंचे। मुख्यमंत्री के साथ श्रम एवं विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो समेत पूरा प्रशासनिक अमला पहुंचा है। साथ में मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव विनय कुमार चौबे भी हैं। बता दें, कार्यक्रम का आयोजन सेक्टर पाँच स्थित पुस्तकालय मैदान में किया जा रहा है। दोपहर करीब एक बजे हवाई अड्डे पर जिले के उपायुक्त कुलदीप चौधरी, एसपी चंदन कुमार झा समेत अन्य अधिकारियों ने पुष्प गुच्छा देकर सीएम का स्वागत किया। पुलिस के जवानों द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। इसके बाद सीएम कार्यक्रम स्थल पर पहुंचे। यहां वह तीन सौ छियानवे करोड़ रुपए की छियासी योजनाओं का उद्घाटन किया, जबकि 145 करोड़ की संतानवे योजनाओं का शिलान्यास भी किया। झारखंडियों की आमदनी सालाना साढ़े सात हजार रुपये तक बढ़ी। कोरोना की मार के बाद Jharkhand वासियों की आमदनी में पहली बार उछाल आया है। सालाना आमदनी साढ़े सात हजार पाँच सौ नवासी रुपये तक बढ़ गई है। भारत सरकार की ओर से वर्तमान मूल्य पर किए गए आकलन से इसका पता चला है। बता दें, दो हज़ार बीस इक्कीस में Jharkhand के लोगों की सालाना आमदनी इकहत्तर हजार इकहत्तर रुपये थी, जो दो हज़ार इक्कीस बाईस के बाद अठहत्तर हज़ार छः सौ साठ रुपये हो गई है। वर्तमान मूल्य पर Jharkhand की प्रति व्यक्ति आय में यह वृद्धि पिछले साल की तुलना में दस पॉइंट छः आठ फीसदी है। बता दें, स्थिर मूल्य पर Jharkhand की प्रति व्यक्ति आय में बढ़ोतरी पिछले साल की तुलना में लगभग आधी यानी सैंतीस सौ इकसठ रुपये है। Jharkhand की प्रति व्यक्ति आय स्थिर मूल्य पर दो हज़ार बीस इक्कीस के बाद इक्यावन हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये थी, जो इक्कीस बाईस के बाद पचपन हज़ार एक सौ छब्बीस रुपये हो गई है।
Jharkhand के सरकारी आईटीआई में सात सौ सैंतीस पदों पर बहाली। Jharkhand के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में सात सौ सैंतीस प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति के लिए मंगलवार से ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा तय कार्यक्रम के अनुसार ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 17 नवंबर निर्धारित है। उन्नीस नवंबर तक परीक्षा शुल्क का भुगतान होगा। वहीं फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने तथा आवेदन पत्र का प्रिंट आउट डाउनलोड करने के लिए पोर्टल इक्कीस नवंबर तक खुला रहेगा। अभ्यर्थी 22 से 24 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन में संशोधन भी कर सकेंगे। बता दें, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में जिन पदों पर नियुक्ति होगी उनमें 711 नियमित तथा 26 बैकलॉग पद शामिल हैं। कुल 26 व्यवसायों में नियुक्ति होगी, जिनमें अभ्यर्थियों को अपनी योग्यता के अनुसार वरीयता का उल्लेख करना होगा। Jharkhand सरकार की ग्राम गाड़ी योजना में मात्र एक रुपये में निबंधन। Jharkhand सरकार की नई ग्राम गाड़ी योजना से आम लोगों को बड़ी राहत मिलेगी। सरकार की इन योजनाओं का उद्देश्य गांवों से प्रखंड, जिला मुख्यालय एवं शहर तक आवागमन की सुविधा बहाल करना है। इसमें गांव के किसान, मजदूर, छात्र छात्राओं को शहर तक आने में सुविधा होगी। छात्रों के लिए स्कूल, कॉलेज, किसानों के लिए बाजार और मरीजों के लिए अस्पताल तक पहुंचना सुलभ होगा। योजना में शामिल होने वाले वाहन मालिकों को भी सरकारी टैक्स में बड़ी राहत दी जाएगी। इन्हें निबंधन एवं परमिट के भारी आर्थिक बोझ से छुटकारा मिल जाएगा। बता दें, सरकार के इस योजना के तहत मात्र एक रुपये में निबंधन एवं एक रुपये में रोड परमिट जारी करेगी। इससे गांव से शहर एवं जिला मुख्यालय तक सवारी वाहनों एवं बस का परिचालन को गति मिलने की संभावना प्रबल होगी। अब तक निबंधन एवं रोड परमिट के भारी भरकम शुल्क के कारण लोग इनमें रुचि नहीं दिखा रहे थे। Jharkhand में इंटर कॉलेज खोलने के लिए जमीन की शर्त में मिलेगी ढील। Jharkhand में अब इंटर कॉलेज खोलने के लिए शहरी क्षेत्र में 50 डिसमिल और ग्रामीण क्षेत्र में एक एकड़ जमीन की आवश्यकता होगी। इसके लिए प्रस्ताव बनाया गया है। इंटर कॉलेज खोलने के लिए राज्य में जमीन की शर्त में बदलाव किया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इंटर कॉलेज प्रस्वीकृति नियमावली 2005 के बदलाव किया जा रहा है। विभाग ने तैयार प्रस्ताव शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के पास भेजा है। बताते चले कि इससे पहले राज्य में इंटर कॉलेज खोलने के लिए शहरी क्षेत्र में एक एकड़ और ग्रामीण क्षेत्र में दो एकड़ जमीन की आवश्यकता होती थी। नियमावली के अनुरूप कॉलेज खोलने के लिए संस्था के नाम से जमीन की रजिस्ट्री होना अनिवार्य है, पर एसपीटी एक्ट के कारण संथाल परगना प्रमंडल में जमीन की रजिस्ट्री नहीं होती। इसके अलावा लीज क्षेत्र में भी कॉलेज के लिए जमीन प्रावधान के अनुरूप नहीं मिलती है। Jharkhand में घर पर ही होगा बीमार पशुओं का इलाज। अब Jharkhand के पशुपालकों को अपने बीमार पशुओं के इलाज के लिए भटकना नहीं होगा। केंद्र सरकार उनके लिए घर पर इलाज की व्यवस्था कराएगी। इसके लिए कृषि पशुपालन व सहकारिता विभाग 236 मोबाइल एम्बुलेंस खरीदेगा। इसका संचालन किसी एजेंसी के माध्यम से होगा।
इसके लिए केंद्र सरकार राशि दे रही है। केंद्र सरकार प्रति एक लाख जानवर पर एक मोबाइल एंबुलेंस दे रही है। राज्य में ताज़ा सर्वे में करीब 2.36 करोड़ जानवर Jharkhand में हैं। राज्य सरकार ने एंबुलेंस खरीदने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। पहले चरण में 30 एंबुलेंस खरीदने की योजना है। वाहन आपूर्तिकर्ताओं ने एक बार में सभी तरह की चिकित्सीय सुविधा से युक्त इतने ही वाहन पहले चरण में उपलब्ध कराने की बात कही। पूरी प्रक्रिया Jharkhand राज्य इम्प्लीमेंट एजेंसी पूरी कर रही है। Jharkhand छात्र संसद के दूसरे संस्करण का आगाज 4 नवंबर तक करे आवेदन। Jharkhand विधानसभा की ओर से आयोजित होने वाले Jharkhand छात्र संसद के दूसरे संस्करण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। Jharkhand छात्र संसद का आयोजन विधानसभा का विधायी शोध संदर्भ एवं प्रशिक्षण कोषांग करता है। इस Jharkhand छात्र संसद कार्यक्रम के लिए राज्य के सभी यूनिवर्सिटी से दो दो स्टूडेंट को आमंत्रित किया जाना है। चयनित छात्रों के बीच राज्य स्तरीय प्रतियोगिता होगी, जिसके लिए राज्य के सभी यूनिवर्सिटी के कुलपति, प्रति कुलपति, निदेशक, प्राचार्य से दो दो स्टूडेंट का नाम चयन कर मांगा गया है। इसके लिए आवेदन की अंतिम तिथि 4 नवंबर 2022 निर्धारित की गई है। पीएम मोदी ने 10 करोड़ किसानों के खाते में डाले 2000 रुपए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को देश के 10 करोड़ किसानों के खाते में 2000 रुपए ट्रांसफर कर दिए हैं। पीएम किसान योजना के तहत मिलने वाली यह बारहवीं किस्त है, जिसे दिल्ली में आयोजित किसान सम्मेलन में ट्रांसफर किया गया। इससे पहले योजना की ग्यारहवीं किस्त इसी साल मई में हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में आयोजित एक समारोह में जारी की गई थी। बता दें, प्रधानमंत्री ने आज नई दिल्ली स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में पीएम किसान सम्मान सम्मेलन का उद्घाटन किया और इसके साथ ही देश के करोड़ों किसानों के खाते में कुल सोलह हजार करोड़ रुपए की राशि बारहवीं किस्त के रूप में डाली। योजना के तहत किसानों को केंद्र सरकार साल में छः हजार रुपये देती है। यह राशि हर चार महीने पर दो दो हजार रुपये की किस्तों में दी जाती है। हवलदार की लापरवाही से रिम्स में इलाजरत दो उग्रवादी फरार। रिम्स के कैदी वार्ड के शौचालय का रोड काटकर जेजेएमपी उग्रवादी अमित उरांव अपराधी मशरूम आलम के साथ फरार हो गया। घटना शनिवार की देर रात की है। बता दें, मसरूर हजारीबाग जेल से इलाज के लिए कैदी वार्ड में भर्ती कराया गया था। पुलिस की जांच में पाया गया है कि हजारीबाग जिला बल का हवलदार सोमलाल हंसदा ड्यूटी के दौरान सो रहा था। रांची पुलिस की रिपोर्ट के आधार पर हजारीबाग एसपी ने उसे निलंबित कर दिया है। वहीं दूसरी ओर रांची जिला के सब इंस्पेक्टर नवीन कुमार और कोर्नियंस बिलुंग को एसएसबी ने शोकाज किया है। हजारीबाग के दनुआ घाटी में बस पलटी, दर्जनों लोग घायल। हजारीबाग जिले के चौपारण प्रखंड के जीटी रोड स्थित दनुआ घाटी में एक बार फिर रविवार को देर रात एक्सीडेंट हुआ। दरअसल घाटी में रांची से मसौढ़ी जा रही महारानी बस सहित तीन वाहन आपस में टकरा गए। घटना में बस पर सवार एवं अन्य वाहन के लगभग दर्जन भर लोग घायल हो गए।
देवघर में पटाखों की बिक्री का गाइडलाइन जारी। दीपावली व छठ को देखते हुए लाइसेंसी व अस्थायी पटाखा दुकानों के लिए अग्निशमन विभाग ने गाइडलाइन जारी कर दिया है। जिला अग्निशमनालय पदाधिकारी गोपाल यादव ने बताया है कि दीपावली व छठ पूजा पर लाइसेंसी सहित अस्थायी पटाखा विक्रेता पटाखा की बिक्री निर्धारित क्लस्टर में करेंगे। क्लस्टर के अतिरिक्त प्रतिबंधित क्षेत्र फुटपाथ पर व दुकान के बाहर नाली के ऊपर अतिक्रमण कर विक्रय नहीं करेंगे। पटाखा की अस्थायी दुकानें एक दूसरे से तीन मीटर की दूरी पर तथा किसी संरक्षित स्थलों से 50 मीटर की दूरी पर होगी। यह अस्थायी दुकानें एक दूसरे के आमने सामने नहीं होगी। सुरक्षा दूरी के अंदर व इन दुकानों में प्रकाश के लिए किसी प्रकार का तेल लैंप, गैस लैंप व खुली बिजली बत्तियों का प्रयोग नहीं होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.